पाठ सोलह, maharaja ranjeet singh. Maharaja Ranjeet Singh पंजाब के सिख साम्राज्य के राजा थे। वे एक महान, नेक और वीर राजा थे। वे अपनी प्रजा की खुशहाली का बहुत ध्यान रखते थे। एक बार रणजीत सिंह अपने कुछ सैनिकों के साथ कहीं जा रहे थे। अचानक एक पत्थर उनके माथे पर आ लगा। पलक झपकते ही सैनिक अपराधी बूढ़ी औरत को पकड़ लाए। महाराज ने उससे पूछा,
माई, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था जो तुमने मुझे पत्थर मारा?
बूढ़ी औरत डरते डरते बोली, महाराज, मैंने पत्थर आपको नहीं, पेड़ पर लगे आम पर मारा था। मेरा पोता भूखा है, मैं उसी के लिए आम तोड़ रही थी। महाराजा ने बूढ़ी औरत और उसके पोते को देखा और अपने सैनिकों को हुक्म दिया कि तुरंत दो टोकरे आम तोड़कर इन्हें दे दो। यह सुनकर बूढ़ी औरत बहुत प्रसन्न हुई और उसने रणजीत सिंह को ढेर सा आशीर्वाद दिया। बूढ़ी औरत आम लेकर चली गई तो महाराजा के एक सरदार ने हैरानी से कहा।
महाराज, इस औरत ने आपको पत्थर मारा और आपने उसे सजा के बदले इनाम दिया।
महाराज ने मुस्कुराकर कहा,
सरदार जी, एक पेड़ पत्थर खाकर आम देता है, तो क्या एक राजा होकर मैं सजा दूँ?
ऐसे दयावान और न्यायप्रिय थे राजा रणजीत सिंह, इसीलिए उनकी प्रजा उनसे बहुत प्यार करती थी। रणजीत सिंह का जन्म सन 1780 में गुजरांवाला, पाकिस्तान में हुआ था। उनके पिता का नाम महासिंह यानी महान सिंह और माता का नाम राजकौर था। बहुत छोटी उम्र में ही शीतला यानी चेचक रोग के कारण उनकी बाईं आंख की रोशनी यानी दृष्टि चली गई थी। रणजीत सिंह को कोई स्कूली शिक्षा प्राप्त नहीं हुई, किंतु 10 वर्ष की उम्र में ही उन्होंने घुड़सवारी, तलवारबाजी और अन्य युद्ध कौशलों में निपुणता प्राप्त कर ली थी। इतनी छोटी उम्र में ही अफगानों के विरुद्ध लड़ाई में अपने पिता का बराबर साथ देकर उन्होंने अपने युद्ध कौशल का परिचय दिया। 21 वर्ष की आयु में बैसाखी के दिन वे पंजाब के महाराजा बने। उन्होंने सिख खालसा सेना बनाई। उनकी सेना में प्रत्येक समुदाय के लोगों को भर्ती किया गया। वे किसी तरह का भेदभाव नहीं करते थे। उन्होंने पंजाब को एक ताकतवर राज्य के रूप में एकजुट किया। उन्होंने अंग्रेजों से कोई युद्ध नहीं किया, किंतु अपने जीवित रहते उन्हें अपने साम्राज्य के पास फटकने तक नहीं दिया। वे बड़े दूरदर्शी व्यक्ति थे। उन्होंने जम्मू कश्मीर को मिलाकर एक स्वतंत्र शक्तिशाली राज्य का रूप बनाया। Maharaja Ranjeet Singh ने अपने राज्य में शिक्षा और कला को बहुत प्रोत्साहन दिया। उन्होंने अमृतसर के हरिमंदिर साहिब गुरुद्वारे में संगमरमर लगवाया और उसकी बाहरी सतह पर सोना मढ़वाया। तभी से उसे स्वर्ण मंदिर कहा जाने लगा।
उन्होंने अन्य अनेक गुरुद्वारों का निर्माण कराया और अनेक मंदिर मस्जिदों को भी ठीक कराया। वे बड़े ही दयालु और सभी धर्मों का सम्मान करने वाले राजा थे। उन्होंने अपने शासनकाल में कभी किसी को फांसी की सजा नहीं दी। वे सभी त्योहार बड़े उत्साह से मनाते थे। Maharaja Ranjeet Singh के पास बेशकीमती हीरा कोहिनूर भी था। सन अठारह में Maharaja Ranjeet Singh की मृत्यु हो गई। लाहौर, पाकिस्तान में उनकी समाधि बनाई गई। लोग उन्हें आज भी आदरपूर्वक याद करते हैं।